नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज बाइस्कोप Sahibganj से मैं हूं अमन राय। अभी हम Sahibganj जिले के उधवा प्रखंड में हैं और अभी उधवा पक्षी अभ्यारण्य में हम आए हुए हैं। Sahibganj जिले के अलावे Jharkhand के विभिन्न कोनों से और पड़ोसी राज्य पश्चिम बंगाल से भी हमारे कुछ सैलानी आए हुए हैं। हम जानेंगे कि पश्चिम बंगाल से आप कहाँ से आए हुए हैं।
मैं पश्चिम बंगाल के कोलकाता से आया हुआ हूँ। इसका इस, इसके बारे में बहुत सुना थे हम, तो इसलिए इस नया साल में हम लोग कुछ दोस्त लोग मिलके प्लानिंग किया है कि चलो यहाँ पे थोड़ा देखा जाए कि आप इस स्पॉट के बारे में इतना सुना है।
तो यहाँ क्या विदेशी सैलानी जो पक्षी आए हुए हैं विदेश से, वो आप देखें अपने कैमरा में?
हाँ, एक एक दो तो देख पाया वहाँ पे झील में। हाँ, तो अभी जस्ट हम लोग आए हैं। हाँ, जगह बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया एम्बियंस जो है जगह बहुत बहुत बढ़िया है।
ये जगह आपको कैसा लग रहा है?
अच्छा ऐसा जगह है यहाँ पे, हमको मालूम नहीं, हम सुने थे, इसलिए आज आए इस साल देखने के लिए नया साल में।
Jharkhand का एकमात्र पक्षी अभ्यारण्य उधवा हजारीबाग, इनका वन प्रमंडल हजारीबाग है और हजारीबाग के अंतर्गत यह Sahibganj जिला का उधवा प्रखंड पड़ता है। और पिकनिक को लेकर नए साल के जश्न में लोग यहाँ आते हैं। अभी हम Sahibganj के महाराजपुर स्थित मोती झरना आए हुए हैं और यह नज़ारा आपको हम दिखा रहे हैं अभी। ठीक हमारे पीछे पहाड़ी श्रृंखलाओं से ये जो जल प्रपात है और यहाँ सालों भर इसी तरह से झरना गिरते रहता है। यहाँ बिहार, पश्चिम बंगाल और Jharkhand के विभिन्न जिलों से ही नहीं, देश विदेश से भी सैलानियों का आना जाना यहाँ लगा रहता है। ठीक इस पहाड़ी, ठीक इस झरना के भीतर, ठीक इस झरने के भीतर बाबा मोतीनाथ धाम का मंदिर है, शिव जी का मंदिर है। यहाँ नए वर्ष में पिकनिक मनाने को लेकर 25 दिसंबर से लेकर पूरे जनवरी माह तक लोगों का आना जाना लगा रहता है। ठीक देख रहे हैं ये चिल्ड्रन पार्क, छोटे छोटे बच्चों इस पार्क में झूला झूल रहे हैं, आनंद ले रहे हैं। कुछ सैलानी भी अभी आए हुए हैं और कुछ दिन के बाद नए वर्ष एक जनवरी भी अब कम दिन नहीं रहा। हम जानेंगे स्थानीय कुछ सैलानियों से। जी, आप कहाँ से आए हुए हैं?
हम तो लोकल ही हैं।
लोकल हैं।
हाँ।
यहाँ बाहर से भी पर्यटक आते हैं?
हाँ बहुत बिहार, Jharkhand, बंगाल, उड़ीसा और विदेश से भी लोग आते हैं।
यहाँ घूमने के लिए, पिकनिक मनाने के लिए और गुफा के अंदर मोतीनाथ बाबा है, उनके दर्शन के लिए, उनसे शुभकामना के लिए नव वर्ष के टाइम में बहुत भीड़ होती है।
नए साल के प्रथम दिन एक जनवरी को यहाँ लगभग कितने श्रद्धालु पहुँचते हैं?
ऐसे कंफर्म संख्या तो नहीं बता सकते, लेकिन बहुत भीड़ होता है, पूरा चलने लायक जगह नहीं, एक मेला एक भीड़ का रूप ले लेता है, एक मेला के जैसा हो जाता है।
देखिए, स्थानीय लोग हैं, इनसे हम जानकारी लिए कि नए साल के जनवरी माह में एक जनवरी को यहाँ पिकनिक मनाने को लेकर लोग पहुँचते हैं। कुछ बाहर के भी सैलानी आए हुए हैं, लग रहा है लोग बाहर से आए हुए हैं। आप कहाँ से आए हुए हैं?
আমি दक्षिण चब्बीस परगना कैनिंग से आया है।
देखिए, ये पश्चिम बंगाल से आए हुए हैं और पश्चिम बंगाल के दक्षिण चौबीस परगना से आए हुए हैं। कैसा लगा आपको ये?
अच्छा लगा।
अच्छा लगा। ठीक है, और एक सैलानी से भी हम जानेंगे कि यह मोतीनाथ धाम मोती झरना आकर आपको कैसा फील हुआ, कैसा अनुभव हुआ?
ज़्यादा अनुभव है बट यहाँ पर सफाई ज़्यादा नहीं हैगा।
अभी ठीक हमारे पीछे बाबा मोतीनाथ धाम का मंदिर है और ठीक ये जलप्रपात जो है ये पहाड़ी श्रृंखलाओं से ऊपर से झरना पानी गिर रहा है और Jharkhand के अलावा बिहार और पश्चिम बंगाल से कई ज़िलों से यहाँ सैलानियों का जमघट आप देख रहे हैं कि सभी लोग नए साल का आगमन को लेकर अपने अपने अंदाज से जश्न मना रहे हैं। कई लोग झरना में उतर कर सेल्फी ले रहे हैं अपने अपने परिवार वालों के साथ, बंधु बांधव के साथ, अपने अपने परिवार वालों के साथ, बंधु बांधव के साथ नए साल का जश्न मनाने के लिए मोतीनाथ मोती झरना पहुँचे हुए हैं। जानेंगे कि मोती झरना कैसा, मोती झरना कैसा अनुभव आप देखे आए?
बढ़िया हो रहा है, पहले से तो बहुत अच्छा लग रहा है।
क्या पहली बार आप आए हैं यहाँ?
नहीं, मैं तो Sahibganj का ही हूँ, बट दो तीन साल के अंदर यहाँ पे बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, जो पहले से देखने से भी अच्छा है, पर्यटक के लिए भी काफ़ी अच्छा है। और मैं यहाँ के सरकार से थोड़ा ये बता पूछना मैंने बताना चाहूँगा कि बीच का रास्ता थोड़ा ख़राब है, अगर वो रास्ता ठीक कर दिया जाए तो नेक्स्ट विज़िट और भी बेहतर हो सकता है।
झरना आए हैं, आपको कैसा फील हुआ मोती झरना?
बहुत अच्छा लगा।
पहली बार आप आए हैं?
नहीं नहीं काफ़ी बार आ चुकी हूँ मैं।
कहाँ से आप हैं?
Sahibganj से ही।
Sahibganj से।
जी।
देखिए, हमारे स्थानीय पर्यटकों ने कहा कि कई वर्षों से इन्होंने मोती झरना आ रहे हैं, परंतु सरकार से और स्थानीय जिला प्रशासन से इनका कुछ मांग है पर्यटकों का कि इस क्षेत्र को समुचित, हाँ, और डेवलप हो और समुचित विकास के लिए कुछ पहल करे।
ये जो स्पॉट है ये प्रकृति का जो है सो अमूल्य धरोहर है, वरदान है। लेकिन आप जब आए होंगे मोती झरना तो रास्ते में देखें देखे होंगे कि जिस तरह पहाड़ का जो है वो दोहन हो रहा है और उससे लगता है कि यह मोती झरना का अस्तित्व बहुत दिनों तक कायम नहीं रहने वाला है, क्योंकि पहाड़ ही वो स्रोत है जो पानी को रोक कर रखता है।
अभी हम Sahibganj जिला अंतर्गत राजमहल के जामी मस्जिद में आए हुए हैं। इस मस्जिद को राजा मान सिंह के द्वारा सोलहवीं सदी में मनाया बनाया गया था और यह भारतीय पुरातत्व विभाग के द्वारा इस मस्जिद को संरक्षण करने को लेकर काम हो रही है और यह पर्यटक स्थल के रूप में भी इसका, इसको दर्जा दिया गया है। लोग यहाँ नए साल का जश्न मनाने के लिए 25 दिसंबर से आना प्रारंभ कर दिए हैं, जो जनवरी भर चलेगा। जानेंगे हम जामी मस्जिद के सुरक्षा गार्ड से कि आखिर में रोज़ाना यहाँ कितने लोग पर्यटक आते हैं, इनसे हम जानना चाहेंगे। तो जामी मस्जिद देखने के लिए रोज़ाना कितने लोग पर्यटक यहाँ पहुँच रहे हैं?
ऐसे तो सर दो सौ ढाई सौ के लगभग डेली आते हैं। और जैसे कि कोई फेस्टिवल हुआ, जैसे कि हमारे एक तारीख जो अभी आ रहे हैं New Year, इसमें करीब वही पाँच सौ छः सौ सात सौ लगभग आते हैं।
रोज़ाना 500-600 लोगों का आना जाना लगा रहता है।
हाँ सर, बहुत टूरिस्ट आते हैं यहाँ से, ज़्यादातर बंगाल से ज़्यादातर आते हैं सर।
देखिए, हमारे इस जामी मस्जिद के सुरक्षा गार्ड ने बताया कि नए साल के मौके पर 500-600 लोग यहाँ आते हैं और मुख्य रूप से बंगाल से पर्यटक विशेष करके यहाँ आ रहे हैं। ये देखिए सामने हम अपने कैमरामैन को कहेंगे कि भीतर का नज़ारा, इस जो आंगन है, इस आंगन का नज़ारा देखेंगे। ये सामने ये सामने का मुख्य जामी मस्जिद का कैंपस है और यह पूरा उनका अहाता है। इस आंगन है, ठीक आंगन के बीच में एक चबूतरा भी है और ये हमारे पर्यटक देखिए बाहर से आए हुए हैं। इनसे भी हम जानेंगे कि आखिर में जामी मस्जिद देखने के बाद, घूमने के बाद कैसा अनुभव कर रहे हैं, कि कैसा अनुभव हुआ आप जामी मस्जिद देखे तो?
बहुत अच्छा है बहुत बृहत है पर सरकार द्वारा इसको मेंटेनेंस का बहुत ज़्यादा ज़रूरत है नहीं तो ये पूरा बेकार हो जाएगा। कुछ तो मेंटेनेंस चल रहा है पर बहुत बृहत है मज़ा आया देख के।
और बाहर का जो पार्क है, इनके बाएं और दाएं तरफ जो पार्किंग एरिया है,
पार्क भी बहुत अच्छा है पार्क भी बहुत अच्छा है रंग बिरंगे फूल लगे हुए हैं बहुत सुंदर वातावरण है।
आपको कैसा लगा देखने में जामी मस्जिद घूमे हैं?
मैं भी जामी मस्जिद घूमी तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और चारों ओर का जो वातावरण है बहुत ही मनोरम और सुंदर है। देख कर के सच में आकर्षक और मन को खुश करने वाला वातावरण है और मस्जिद के अंदर भी बहुत ही सुंदर नक्काशी किया हुआ है। इसको अगर सरकार और ध्यान दे करके रख रखाव और मेंटेनेंस करे तो ये आने वाली पीढ़ियों के लिए भी एक आकर्षक का केंद्र बनेगा।
चलिए हमारे कुछ पर्यटक अपना अनुभव बताएं कि आखिर में जामी मस्जिद घूमने के बाद इनको कैसा लगा।